ये है एक pubg addiction का Brain एंड ये है एक नॉर्मल इंसानों का Brain. अभी आपकी माइंड में एक क्वेश्चन आया होगा कि pubg addiction की Brain में ये येलो लाइट इतना क्यों जल रहा है। साइंटिस्ट ने कई सालों की रिसर्च के बाद पता लगाया कि एक ड्रग एडिक्ट ड्रग लेने के बाद उसके Brain में जो इफेक्ट दिखाई देता है, सेम इफेक्ट एक pubg addiction के Brain में भी दिखाई देता है। ना सिर्फ pubg एंड ड्रग एडिक्ट बल्कि कोई भी एडिक्शन के Brain में सेम इफेक्ट दिखाई देता है, इवन कोई भी सोशल मीडिया। इस वीडियो देखने के बाद आप pubg खेलने से पहले और सोशल मीडिया यूज़ करने से पहले हज़ार बार सोचोगे। क्या आपने सोचा है हम लोग क्यों बार बार सोशल मीडिया को ओपन करते हैं, Facebook what's app को क्यों बार बार ओपन करते हैं, बट बार बार बुक्स को क्यों ओपन नहीं करते हैं? इसका वेरी सिंपल सा रीजन है, जब हम लोग what's app Facebook यूज़ करते हैं उस टाइम पे हमें कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग फीलिंग होता है। एंड इस इंटरेस्टिंग फीलिंग इसलिए होता है कि हमारे Brain में एक केमिकल रिलीज करता है। इस केमिकल का नाम है dopamine. Dopamine को हम लोग हैप्पी हार्मोन भी बोलते हैं। dopamine हमारे Brain एंड बॉडी के बीच में एक मैसेंजर की तरह से काम करता है। इसको हम लोग न्यूरोट्रांसमीटर भी बोलते हैं। एंड इसलिए जब भी Brain में dopamine रिलीज होता है तो हमें अच्छा फीलिंग होने लगता है। एंड इस हैप्पी फीलिंग पाने के लिए हमारी Brain हम लोगों को बार बार सोशल मीडिया pubg खेलने के लिए मजबूर करते हैं। आप pubg खेलते रहोगी, आपके Brain में dopamine रिलीज होगी, आपके हैप्पी फीलिंग होने लगेगी। आप Facebook की एक पोस्ट देखोगी dopamine रिलीज होगी, दूसरा पोस्ट देखोगी dopamine रिलीज होगी और आपको अच्छा फीलिंग होने लगेगी। इस तरह से आप पूरा दिन Facebook what's app और pubg खेलते रहोगे, आपको पूरा दिन पार हो जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपकी Brain में dopamine रिलीज हो रहा है और आपको अच्छा फीलिंग हो रहा है। अब क्वेश्चन ये है, pubg खेलना बुरा क्यों है? जब भी हम लोग कोई मनपसंद काम करते हैं, जैसे टीवी सीरियल, वेब सीरीज, कोई भी मूवीज या खाना खाना, इसमें भी dopamine रिलीज होता है। बट जब आप लोग pubg और सोशल मीडिया यूज़ करोगे, नॉर्मल से पाँच गुना ज़्यादा dopamine रिलीज होता है, जो हमारी Brain की रिवॉर्ड सिस्टम को पूरी तरह से डैमेज कर देता है। pubg और सोशल मीडिया यूज़ करने से Brain की उस पार्ट को डैमेज कर देता है जिस पार्ट से हम कोई भी लॉजिकल चीज़ को हम लोग सोल्व कर सकते हैं या सोच सकते हैं। एंड यही रीज़न के लिए एक pubg एडिक्ट इंसान को नॉर्मल कामों में मज़ा नहीं आता, क्योंकि उसकी Brain ऑलरेडी हाई dopamine की शिकार बन चुके हैं। उसको हाई dopamine होने से अच्छा फीलिंग होने लगता है। जिस तरह से एक शराबी पहला दिन एक पैक, दूसरा दिन दो पैक और डे बाय डे उसका क्वांटिटी बढ़ जाता है। अभी क्वेश्चन ये है कि क्या हम लोग इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं? तो आंसर है यस। पहला सोल्यूशन है dopamine_fasting. आपको वीकली एटलीस्ट वन डे आपको मोबाइल से दूर रहना पड़ेगा। आप कहीं भी चला जाओ, घूमने चला जाओ, फ्रेंड के साथ चला जाओ, लेकिन आपको मोबाइल यूज़ नहीं करना है। इस तरह से आपके Brain में आपको बोरिंग फील कराना पड़ेगा और एक बार आपकी Brain बोरिंग फील करने लगेगी तो आपकी Brain नॉर्मल काम करने के लिए मजबूर हो जाएगा।
दूसरा रीज़न है seek out the replacement activity. आपको कोई भी बैड हैबिट हटाने के लिए गुड हैबिट से कन्वर्ट करना पड़ेगा। जब भी आपको pubg और सोशल मीडिया यूज़ करने का मन करे तो आप उसी टाइम पे वो काम ना करके दूसरा कोई भी इंटरेस्टिंग काम करिए। कोई भी टीवी भी देख सकते हैं या घूम भी सकते हैं। ऐसे करने से आपको डे बाय डे उसका हैबिट चेंज हो जाएगा। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो kindly share, subscribe and like करें। Thank you.